आइए बढ़ते हैं आगे फटाफट खबरों के बाद। इस समय एक बड़ी खबर आपको बताते हैं, नोएडा से खबर, जहां पर स्कूल में छात्रा के साथ बैड टच के मामले में अभिभावकों ने स्कूल में प्रदर्शन किया है। इस दौरान अभिभावक और स्कूल मैनेजमेंट के बीच में तीखी बहस देखने को मिली है। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। अभिभावकों के प्रदर्शन को देखते हुए पुलिस भी मौके पर पहुंची है। दरअसल कुछ दिन पहले एक नामी स्कूल में छह साल की बच्ची के साथ एक मजदूर ने बैड टच किया था। बच्ची ने उसके बाद क्लास टीचर को यह बात बताई थी, लेकिन क्लास टीचर और स्कूल प्रिंसिपल इस मामले को दबाते हुए नजर आते हैं, जिसके बाद मजदूर भागने का मौका पाके भाग जाता है। जब बच्ची ने अपने पेरेंट्स को यह बात बताई तो स्कूल प्रशासन के खिलाफ अब अभिभावकों की नाराजगी देखी जा सकती है। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। इस बीच पुलिस ने एक्शन लेते हुए प्रिंसिपल समेत कुल तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं अभी सब पेरेंट्स जो हैं वो स्कूल प्रशासन में पहुंच के हंगामा करते हैं, बच्चों की सुरक्षा का डर सताने की बात कहते हैं।
रील का नशा इस कदर हावी हो चुका है कि लोग अपनी जान भी जोखिम में डाल रहे हैं। सहारनपुर से रील बनाने की एक ऐसी ही तस्वीर सामने आई है। इस वीडियो में एक लड़का ट्रेन के इंजन को बाइक से बांधकर खींचने की कोशिश कर रहा है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि रेल का इंजन ट्रैक पर खड़ा है और लड़का इंजन को बाइक से खींचने की कोशिश करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस दौरान उसकी बाइक का अगला चक्का हवा में बार बार उठ रहा है। वायरल वीडियो देवबंद से रुड़की के लिए बन रही नई रेलवे लाइन के बीच का एक गांव का ये वीडियो बताया जा रहा है। हालांकि वीडियो को संज्ञान में लेते हुए जी आर पी थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
और ये बढ़ते हैं आगे, आपको बताते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली में पैरालंपिकों से मिले हैं। पेरिस पैरालंपिक दो हज़ार चौबीस में भारत ने रिकॉर्ड कुल उनतीस मेडल जीते हैं, जिसमें सात गोल्ड मेडल हैं, नौ सिल्वर मेडल्स हैं और तेरह ब्रॉन्ज मेडल इनमें शामिल हैं। भारत ने कभी इससे पहले इतने मेडल्स नहीं जीते हैं। इतिहास रचने वाले पैरालंपिकों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुलाकात की। पी एम ने एथलीट्स के साथ बातचीत की है, उन्हें शाबाशी दी है। पेरिस पैरालंपिक दो हज़ार चौबीस में भारत की शूटर अवनी लेखरा ने दस मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है। आज जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनसे मिले तो उन्होंने अवनी को शाबाशी दी।
अब बात करते हैं बहराइच की। बहराइच में आदमखोर भेड़िया अब बच्चों के साथ साथ बड़ों पर भी हमला कर रहा है। भेड़िए ने इस बार पचास साल की बुजुर्ग महिला पर वार किया। जब भेड़िए ने गर्दन पर अटैक किया तब महिला की नींद खुली। इसके बाद में महिला ने पूरी ताकत से भेड़िए को धक्का दिया। भवानीपुर के कोरियनपुरवा गांव की घटना है। भवानीपुर में दूसरी बार भेड़िए ने अटैक किया है।
जो है ये सो रहे थे, दरवाज़ा खोल दिया, नहीं किसी लड़के बच्चे बाहर आए गए, वो कहीं छिपा था, ये सो रहे थे, वह इनका आया गला पकड़ लिया। और जब गला पकड़ा तो ये कुछ आवाज़ निकली मुझसे, तो घर के लोग जान पाए तो सब दौड़े कि क्यों चिल्ला रही हैं। दौड़े, जब देखा तब वो लोग चिल्लाने लगे, तो अगल बगल के लोग इकट्ठा हुए, तो जो है जब ज़्यादा आदमी हो इनको छोड़ के वो भाग गया, गन्ना के खेत में घुस गया।
बहराइच में वन विभाग का ऑपरेशन भेड़िया लगातार जारी है। पांच भेड़िए पकड़े जा चुके हैं, लेकिन भेड़ियों का मुखिया लंगड़ा सरदार लगातार बदला ले रहा है, लगातार अटैक कर रहा है और अब बच्चों के साथ साथ बड़ों पर भी हमला कर रहा है। न्यूज़ अठारह की टीम इस वक्त कोरियन का पुरवा में मौजूद है और यहां का दृश्य पहले आप देखिए। ये सामने खेत है, घना जंगल है और इसी इलाके में रीता देवी रहती थी, पुष्पा देवी रहती थी और उन पर भेड़िए ने अटैक किया। पचास वर्ष की आयु है और ये सामने का घर है, जरा सामने का घर भी दिखाइए। यहीं पर इनकी रिहाइश है और भेड़िए ने इसी क्षेत्र में इन पर हमला किया और तगड़ा अटैक किया। गर्दन पर गहरे जख्म के निशान हैं और ये सारे ग्रामीण इस घटना के बाद दहशत में हैं, परेशान हैं कि अब भेड़िए ने बच्चों के साथ साथ बड़ों पर भी हमला करना शुरू कर दिया है। आप लोग क्या कहेंगे? अब तो पचास वर्ष की आयु की महिला पर इसने झपट्टा मारा है और वन विभाग वाले हरिबख्श का पुरवा में कैंप किए हुए हैं।
नहीं तो हम तो
आप क्या कहना चाहेंगे?
आते और आते और चले जाते हैं, सबकी खतरे में।
अब बड़ों की जिंदगी भी खतरे में है। अभी तक तो बच्चों को निवाला बना रहा था ये, नौ बच्चे को मौत के घाट उतार चुका है, एक महिला थी, आप पचास वर्ष की महिला पर भी हमला किया है।
नहीं, वन विभाग वन विभाग वाले आते और चले जाते हैं। नहीं, बड़ों पर भी हमला कर रहे हैं। कल हम टेम्पू लेकर आ रहे हैं, टेम्पू को घेरने की कोशिश किया भेड़ियों ने। पांच भेड़िए थे वहां पे।
अच्छा,
एक मोटरसाइकिल वाला था, जो हम जब रायपुर से आगे आ, आ, आते हैं तो भेड़िए रोड पर होते हैं और उसके बाद मोटरसाइकिल वाला चिल्लाता कि हमको ले ही चलो साथ में, और टेम्पू लहरा कर उनको हम रोड से हटाते हैं।
हाँ, हाँ,
उसी रात में आके यहाँ घटना हो जाती है।
अच्छा, तो आप बता रहे हैं कि आप टेम्पो से आ रहे थे और टेम्पो के सामने ही भेड़िया आ गया था।
रात में बड़े वो साढ़े भेड़िया, तीन भेड़िए थे वहां पे, दो नीचे थे, पांच थे बदुआपुर के पास।
अच्छा, अच्छा, अब दादा जबकि बड़ों पर भी हमला शुरू हो गया है तो बड़ी मुश्किल हो गई है, क्योंकि अभी तक तो उसके अटैक में, उसके निशाने में बच्चे हो रहे थे, नौ बच्चे मृत पाए गए, उनके शव मिले हैं।
सवेरे वो सवेरे वो आए थे,
अब जबकि बड़ों पर हमला हो गया तो कितनी दहशत में है। और वन विभाग से क्या कहना चाहेंगे, क्या गुहार लगाना चाहेंगे इस मुखिया को, इस लंगड़े सरदार को जल्दी पकड़ा जाए?
वन विभाग वन विभाग वाले आते चले जाते हैं। जल्दी पकड़ा जाए, लेकिन जल्दी पकड़ा जाए, बहुतों को मार देगा वो।